देखिए इसमें कितनी सुंदर लेयर आई है और हर लेयर पे बेसन अच्छे से चढ़ा है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं अरबी के पत्तों के पकौड़े। इसको आज हम स्टीम करके बनाएंगे। इसको हम नॉर्मल पकौड़ों के जैसे खा सकते हैं और सब्जी के जैसे भी खा सकते हैं। इसके लिए मैंने लिया है दस अरबी के पत्ते, आधा कटा हुआ नींबू, एक कप बेसन, दो लंबे कटे हुए प्याज, एक हरी मिर्ची बारीक कटी हुई, नमक, मिर्ची, हल्दी और गरम मसाला। साथ में घोल तैयार करने के लिए हम पानी काम में लेंगे। साथ ही इंग्रेडिएंट की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। तो चलिए अब बेसन का घोल तैयार कर लेते हैं। अब हम सबसे पहले बेसन को बाउल में डाल लेते हैं। अब इसमें मिलाएंगे मसाले थोड़े से, नमक स्वादानुसार, थोड़ी सी लाल मिर्ची, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके हम पानी ऐड करेंगे और एक गाढ़ा घोल तैयार करेंगे। पानी एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। ये घोल तैयार हो गया है। इस तरह का गाढ़ा घोल हमें चाहिए होगा, ज़्यादा पतला हमें नहीं चाहिए होता है। अब हम अरबी का पत्ता लेंगे। अब इसके चारों तरफ से हम बेसन को स्प्रेड करेंगे। थोड़ी थोड़ी मोटी लेयर ही हमें लगानी है, एकदम पतली नहीं लगानी है। बेसन अच्छे से चारों तरफ स्प्रेड हो गया है। अब हम इसके ऊपर दूसरा अरबी का पत्ता ऐसे रखेंगे और इसके ऊपर भी सेम उसी प्रोसीजर में बेसन लगाएंगे। ये दो पत्ते हमने एक के ऊपर एक रख लिए हैं। अब इसी के ऊपर अपोजिट साइड से हम तीसरा पत्ता भी रखेंगे। इसी तरह से मैं पांच पत्ते एक साथ रखूंगी और उसके ऊपर बेसन स्प्रेड करूंगी। ये पांच पत्तों पर मैंने बेसन लगा लिया है। अब हम इसको रोल करेंगे।
ये हमने रोल कर लिया है। इसी तरह बाकी बचे हुए पाँच पत्तों का भी मैं इस तरह से रोल बना लूँगी। ये अरबी के पत्तों पे हमने अच्छे से बेसन लगा लिया है और इस तरह से ये रोल तैयार हुए हैं। अब हम इसको स्टीम करेंगे। स्टीम करने के लिए कढ़ाई हमने ले ली है। अब हम इसमें पानी डालेंगे और इसमें इस तरह का कोई भी हम स्टैंड रखेंगे। अगर आपके पास इस तरह का कोई स्टैंड नहीं है तो कोई हम बाउल भी रख सकते हैं। अब हम पानी को बॉईल होने देंगे। जब तक पानी बॉईल होता है हम एक प्लेट को ऑयल से ग्रीस करेंगे। मैंने इस तरह की जालीदार प्लेट ली है, आप चाहें तो कोई नॉर्मल प्लेट भी ले सकते हैं। जब तक पानी बॉईल हो रहा है हम इसको ग्रीस कर लेते हैं और इन दोनों को इसके ऊपर रख देंगे। पानी अच्छे से बॉईल हो गया है। अब इस प्लेट को हम इसके ऊपर रख देंगे और इसको इस तरह से कवर कर देंगे। लगभग 10 मिनट के लिए इसको पकने देंगे हम। 10 मिनट हो गए हैं, इसको हम देख लेते हैं। ये बेसन अच्छे से पक गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको प्लेट में निकाल लेंगे। ये हमने प्लेट में निकाल लिए हैं। अब इसको छोटे-छोटे स्लाइसेस में हम कट कर लेंगे। इसी तरह से पहले मैं सारे कट कर लूंगी। इन सभी को मैंने कट कर लिया है। इसमें बेसन चारों तरफ से अच्छे से लगा है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ और प्याज और हरी मिर्ची को फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई में एक टेबल स्पून ऑयल डाला है। तेल गरम हो गया है, इसमें अब हम प्याज डालेंगे। लगभग दो से तीन मिनट इसको अच्छे से सिकने देंगे। ये हल्के हल्के गोल्डन हो गए हैं। अब इसमें हरी मिर्ची डाल देते हैं। अभी इसको चलाते रहेंगे लगातार और थोड़ी सी देर और हम इसको पकने देंगे। प्याज अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी लाल मिर्ची, और थोड़ी सी हल्दी। मसाले हम ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि जब हमने बेसन का घोल तैयार किया था तो हमने उसमें भी मसाले ऐड किए हैं। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब जो पीसेस हमने कट किए थे उसको इसमें मिक्स करेंगे। ये सभी पीसेस हमने इसमें डाल दिए हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसके ऊपर नींबू का रस छिड़केंगे थोड़ा सा और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारे बनकर तैयार है। अब इसको एक बॉल में निकाल लेंगे। इन सभी को मैंने बॉल में निकाल लिया है। देखिए इसमें कितनी सुंदर लेयर आई है और हर लेयर पे बेसन अच्छे से चढ़ा है। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करिए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.